Hello friends, welcome to GK Gyan. दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है जीके ज्ञान। दोस्तों आज के वीडियो में आपको डीएलएड 3rd सेमेस्टर का samaveshi shiksha के बारे में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न कराऊंगी। तो आइए देखते हैं सबसे पहला प्रश्न क्या है हमारा। ठीक है, देखिए क्या है samaveshi shiksha ki avdharna. ठीक है, तो samaveshi shiksha ki avdharna क्या है कि समा samaveshi shiksha वह शिक्षा है जिसमें एक प्रकार, ठीक है, एक सामान्य विद्यालय में बाधित तथा सामान्य बालक दोनों को एक साथ शिक्षा दी जाती है। ठीक है, वही samaveshi shiksha होता है। ठीक है, तो क्या होता है samaveshi shiksha में जो है एक सामान्य विद्यालय में बाधित तथा सामान्य बालक दोनों को एक साथ शिक्षा दी जाती है, यही samaveshi shiksha होती है। अगला देखिए क्या है कि बुद्धिलब्ध। ठीक है, बुद्धिलब्ध, तो बुद्धिलब्ध क्या है, मानसिक आयु व शारीरिक आयु। ठीक है, मानसिक आयु व शारीरिक आयु में अनुपात को बुद्धिलब्धि सूत्र कहा जाता है। इसके अनुसार बुद्धिलब्धि बराबर, ठीक है, बुद्धिलब्धि बराबर मानसिक आयु, ठीक है, ये देखिए मानसिक आयु और शारीरिक आयु, ठीक है, ये बुद्धिलब्धि का सूत्र है। और जो बुद्धिलब्धि बराबर मानसिक आयु बटे शारीरिक आयु इंटू वाला है वो किसने दिया था, वो सूत्र दिया था टर्मन ने। ठीक है, जब पूछे कि टर्मन के अनुसार बुद्धिलब्धि का सूत्र क्या है तो आप वो इंटू हंड्रेड वाला करेंगे। और ऐसे जो है जब बुद्धिलब्धि की ऐसे डिफिनेशन आएगी कि मानसिक आयु व शारीरिक आयु में अनुपात को बुद्धिलब्धि का सूत्र कहा जाता है, तो यहाँ पे आप बुद्धिलब्धि बराबर मानसिक आयु बटे शारीरिक आयु ही लिखेंगे। अगला देखिए क्या है, विशिष्ट बालक। ठीक है, विशिष्ट बालक क्या है, तो विशिष्ट बालक में कौन हो जाएगा कि वह बालक जो मानसिक, शारीरिक, ठीक है, सामाजिक, संवेगात्मक आदि विशेषताओं में औसत से विशिष्ट हो और यह विशिष्टता इस स्तर की हो कि उसमें अपने विकास के लिए विशेष प्रशिक्षण की आवश्यकता हो, विशिष्ट बालक कहलाता है। अब देखिए विशिष्ट बालक का वर्गीकरण, तो इसमें टोटल सिक्स तरीके के बालक आते हैं। कौन कौन से होंगे, पहला हो जाएगा प्रतिभाशाली बालक, ठीक है, दूसरा होगा सृजनशील बालक, तीसरे में पिछड़े बालक, चौथे में मंदबुद्धि बालक और पांचवें में संवेगात्मक दृष्टि से पिछड़े बालक और छठा हो जाएगा बाल अपराधी। तो ये ये जो थे, ये जो है ये विशिष्ट बालक हैं। ठीक है, विशिष्ट बालक का वर्गीकरण आप इस तरीके से कर सकते हैं। जब आपके एग्जाम में प्रश्न आए कि विशिष्ट बालक का वर्गीकरण कीजिए तो आप इस तरीके से लिखें। ठीक है, अगला देखिए क्या है, अगला है निर्देशन। ठीक है, निर्देशन का अर्थ, तो निर्देशन का अर्थ क्या है, निर्देशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक व्यक्ति के द्वारा दूसरे व्यक्ति की समस्याओं के समाधान से संबंधित चीज़ों को बताया जाता है। निर्देशन किसी भी समस्या का समाधान स्वयं नहीं करता, बल्कि वह ऐसी विधियां बताता है जिसका प्रयोग करके व्यक्ति का समाधान कर सकता है। ठीक है, इसमें होता क्या है कि निर्देशन देने वाला सिर्फ निर्देशित कर देता है, वो उसे काम स्वयं करना पड़ता है, सिर्फ निर्देशन इसमें दिया जाता है, यानी निर्देशन देने वाला सिर्फ बता देगा कि आपको ऐसे काम करना है, वो आप वो आपका काम करवाएगा नहीं। ठीक है, तो ये हो गया निर्देशन। अगला देखिए क्या है, परामर्श। ठीक है, परामर्श देखिए परामर्श क्या है, तो परामर्श का अर्थ क्या होता है कि बालकों की समस्याओं के समाधान हेतु किसी भी प्रकार की वैज्ञानिक राय की आवश्यकता होती है, या वैज्ञानिक राय और सुझाव परामर्श कहलाते हैं।
अगला देखिए क्या है, सृजनात्मकता, रचनात्मकता, जिसको हम क्रिएटिविटी भी कहते हैं। तो ये क्या होता है, इसके अंतर्गत क्या आता है, तो सामान्य रूप से जब हम किसी वस्तु या घटना के बारे में विचार करते हैं, ठीक है, जब हम किसी भी वस्तु या घटना के बारे में विचार करते हैं तो हमारे मन मस्तिष्क में अनेक प्रकार के विचारों का प्रादुर्भाव होता है, ठीक है। यानी हमारे जो मन, जो हमारे मन में जब कोई विचार होगा तो उसके बारे में हमारे मन में बहुत सी भावनाएं उत्पन्न होंगी, ठीक है। वही प-, ये जो लिखा है प्रादुर्भाव होता है। तो उत्पन्न विचारों को जब हम व्यवहारिक रूप प्रदान करते हैं, ठीक है, जब कोई भी जो हमारे मन में जो विचार आएंगे तो जब हम उनको व्यवहारिक रूप प्रदान करते हैं तो उसके पक्ष, ठीक है, तो उसके पक्ष एवं विपक्ष, यानी जो उसका जो पक्ष होगा, जो विपक्ष होगा, उसमें जो लाभ हानियाँ वो सभी जो है हमारे समक्ष आती हैं, यानी हमारे सामने आती हैं। इस स्थिति में हम अपने विचारों को सार्थकता एवं निरर्थकता को पहचानते हैं, ठीक है, सार्थक विचारों को व्यवहार में प्रयोग करते हैं। इस प्रकार की स्थिति को क्या कहते हैं, सृजनात्मकता कहते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा क्रिएटिविटी क्या होता है। अगला देखिए क्या है, बुद्धिलब्धि का वर्गीकरण, ठीक है, बुद्धिलब्धि का वर्गीकरण। तो जो लुइस टर्मन ने जो बुद्धिलब्धि का वर्गीकरण है उसी के बारे में मैंने बताया है। तो देखिए क्या है, एक तरफ बुद्धिलब्धि लिखा हुआ है और एक तरफ लिखा हुआ है स्थित। देखिए मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करती हूँ। तो देखिए क्या है, जो 25 से कम, ठीक है, जिसका आईक्यू 25 से कम होगा तो वो होगा महामूर्ख, ठीक है, और जो 25 से 49 होगा उसे हम मूढ़ कहेंगे, और जो 50 से 69 होगा, ठीक है, तो उसे वो यानी वो मूर्ख होगा, और जो 70 से 79 के बीच में आएगा उसे मंद बुद्धि कहेंगे, और जो 80 से 89 होगा उसे सुस्त बुद्धि बोलेंगे, और जो 90 से 109 होगा उसे सामान्य बुद्धि, और जो 110 से 119 होगा उसे सामान्य और औसत बुद्धि, ठीक है, और जो 140 से ऊपर के होते हैं वो बहुत ही प्रतिभाशाली होते हैं, ठीक है। तो ये था टर्मन के द्वारा किया गया आईक्यू परीक्षण। और जो 80 से 90 होता है वो होता है पिछड़ा। फ्रेंड्स ये जो है इम्पोर्टेंट होता है, ये जो है आपको याद भी करना चाहिए क्योंकि ये जो है आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। अगला देखिए क्या है, samaveshi shiksha के अंतर्गत किस प्रकार के बच्चे आते हैं। तो samaveshi shiksha के अंतर्गत तीन प्रकार के बच्चे आते हैं। कौन-कौन से आएंगे, देखिए एक ये हो गया शारीरिक रूप से अक्षम, ठीक है, और ये अधिगम अक्षम, और तीसरा हो गया शारीरिक रूप से पिछड़े बच्चे, ठीक है। तो तीन प्रकार के बच्चे हो गए, कौन-कौन से हो जाएंगे, शारीरिक अक्षम, अधिगम अक्षम और शैक्षिक रूप से पिछड़े बच्चे। अगला देखिए क्या है, samaveshi shiksha का अधिनियम किस, अ, किस वर्ष हुआ, तो samaveshi shiksha का अधिनियम वर्ष जो है वो सन 1995 है, ठीक है। अगला देखिए samaveshi shiksha का अर्थ, तो samaveshi shiksha का क्या, क्या अर्थ होता है कि सभी विद्यार्थियों को समान शिक्षा प्रदान करना ही samaveshi shiksha होती है, ठीक है। चाहे वो किसी भी प्रकार का बालक हो, चाहे वो अच्छा बालक हो या बुरा बालक हो, ठीक है, पिछड़ा हो, मंद बुद्धि हो, सभी को एक प्रकार की शिक्षा प्रदान करना ही samaveshi shiksha होती है, ठीक है। आपको अच्छे से समझ में आया होगा।
अगला देखिए क्या है, असुविधा उत्पन्न समूह के बच्चे कौन हैं? तो असुविधा जो संपन्न समूह के बच्चे हैं जो वो क्या है कि शारीरिक रूप से विकलांग होंगे, ठीक है। ये देखिए शारीरिक रूप से विकलांग, मानसिक रूप से विकलांग, ठीक है, और ये अनुसूचित जाति के बच्चे और अनुसूचित जनजाति के बच्चे, ठीक है। तो ये जो थे ये क्या हो गए, असुविधा उत्पन्न समूह के बच्चे हैं। अगला देखिए क्या है, वाग्दोष क्या है, क्या है, ठीक है, वाग्दोष का अर्थ क्या है या वाग्दोष क्या है, तो इसे आप किस तरीके से लिखेंगे। देखिए वाग्दोष जिसके अंतर्गत दोषपूर्ण उच्चारण, दोषपूर्ण स्वर अटकना एवं हकलाना, देर से वाणी विकास आदि आते हैं, तो ये वाग्दोष के अंतर्गत आता है। यानी वाग्दोष क्या होता है कि दोषपूर्ण स्वर, अटकना, हकलाना और देर से, किसी किसी बच्चों में बहुत देर से वाणी का विकास होता है, तो यही वाग्दोष होता है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ प्रश्न इम्पॉर्टेंट।
फ्रेंड्स ये थे कुछ इम्पॉर्टेंट प्रश्न जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होंगे। फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगता है, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे के निशान को अवश्य दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।